हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक नए ड्रामा की एक्सप्लेनेशन लेकर आई हूँ, जिसकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। ड्रामा की स्टार्टिंग में हम हमारे मेन लीड हंजू को देखते हैं, जो कि अपनी वाइफ सीहन से कहता है कि वो चाहता है कि वो आपस में डिवोर्स ले ले। सिहान कहती है कि हंजू ऐसा क्यों कह रहा है, इसका ये रीज़न तो नहीं कि जब हंजू की शादी किसी और से होने वाली थी और उस लड़की का एक्सीडेंट हो गया, फिर मैंने तुमसे उसकी जगह शादी कर ली, तो क्या हंजू अब सिहान से खुश नहीं है? हंजू कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो बस डिवोर्स चाहता है और सिहान को फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सिहान को डिवोर्स के बाद भी पैसे देता रहेगा और हंजू की माँ के हॉस्पिटल का बिल भी भर देगा। सिहान कहती है कि हंजू को क्या लगता है, सिहान ने उससे शादी हंजू के पैसे के लिए किया था, पर हंजू कहता है कि उसे फर्क नहीं पड़ता। फिर हंजू बोलता है कि कल लॉयर डिवोर्स के पेपर लेकर आएगा तो तुम बस उस पर साइन कर देना। फिर तभी सीहन हंजू को कॉफी पीने के लिए देती है, पर हंजू मना करने की कोशिश करता है, लेकिन सीहन हंजू को कॉफी पिला ही देती है। फिर हंजू जैसे ही कॉफी पी के वहाँ से जाने लगता है, सीहन उसे पीछे से हक कर लेती है और कहती है कि सीहन को हंजू के पैसे नहीं चाहिए, बल्कि उसे हंजू से एक बच्चा चाहिए। ये सुनते ही हंजू पीछे मुड़ता है और कहता है कि ये नामुमकिन है, पर तभी हंजू को चक्कर आने लगते हैं। फिर हंजू को पता चलता है कि सीहन ने उसकी कॉफी में ड्रग्स मिलाए थे। फिर सीहन और हंजू दोनों एक दूसरे के क्लोज आने लगते हैं। अगले दिन जैसे ही हंजू की आंख खुलती है, वो कहता है कि उसने अपनी लाइफ में सिर्फ यान से ही प्यार किया है और वो हमेशा उसी से प्यार करता रहेगा। यान वही लड़की है जिसकी एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। फिर हम वो दिन देखते हैं जब यन का एक्सीडेंट हुआ था और उस दिन सीहन और यन की गाड़ी आपस में टकरा गई थी, पर यन की जो सोल है वो सीहन की बॉडी में आ गई, जिससे कि जो सीहन है वही अब यन बन गई है और अब हंजू जिसको सीहन समझ रहा है वही यन है, पर हम इसे सीहन ही बुलाएंगे। फिर प्रेजेंट में हम देखते हैं कि जैसे ही हंजू की आंख खुलती है, वो अपने साइड में एक क्रेडिट कार्ड और एक लेटर देखता है, जिसमें सीहन ने लिखा हुआ था कि अब से सीहन और हंजू के बीच में कोई रिश्ता नहीं है और अब सीहन हंजू के पास कभी वापस नहीं आएगी। ये देखते ही हंजू को बहुत गुस्सा आता है और वो अपने सेक्रेटरी को फोन करके सीहन को किसी भी तरह ढूंढने का ऑर्डर देता है। फिर सेक्रेटरी उसे आकर बताता है कि उन्हें सीहन का कोई भी निशान नहीं मिला और वे उसे अभी तक नहीं ढूंढ पाए, जिसे सुनकर हंजू को बहुत गुस्सा आता है। फिर हमें दस महीने के बाद का टाइम दिखाया जाता है, जहां हम सीहन को देखते हैं जो कि टीवी पर न्यूज़ देख रही थी कि हंजू ने सीहन को ढूंढ के लाने के लिए वन मिलियन का इनाम रखा है।
फिर सीहन कहती है कि वो चाहे कितनी भी कोशिश कर ले वो मुझे नहीं ढूंढ पाएगा। तभी हमें बच्चों की रोने की आवाज आती है, जिससे हमें पता चलता है कि सीहन के तीन बच्चे हो गए हैं। फिर वो उन्हें खिलाने लगती है। फिर वो सोचती है कि वो तो यू हंजू से छुप सकती है, पर वो ये नहीं चाहती कि उसके बच्चों को भी ऐसे छुप कर जीना पड़े। तो फिर वो डिसाइड करती है कि वो अपने एक बच्चे को हंजू को दे देगी। फिर वो किसी और के जरिए एक बच्चे को हंजू के पास पहुंचा देती है। हंजू का सेक्रेटरी हंजू को बताता है कि पैटर्निटी टेस्ट के हिसाब से ये आपका और सीहन का बच्चा है। हंजू सीहन की बुराई करने लगता है और कहता है कि वो सिर्फ एक बच्चे को जन्म दे सकती है पर उसे पाल नहीं सकती। तभी सेक्रेटरी बताता है कि सीहन मर चुकी है, जिसे सुन के हंजू शॉक्ड हो जाता है और अपने सेक्रेटरी से पूछता है कि सीहन को कहाँ पे बरी किया गया है। फिर हंजू बच्चे को लेकर अंदर चला जाता है। सीहन भी हंजू को दूर से देख रही थी, फिर वो भी वहाँ से चली जाती है। सीहन अपने बच्चों को लेकर अब्रॉड चली जाती है। फिर हम पाँच साल के बाद का सीन देखते हैं। सीहन अपने बच्चों के साथ वापस अपने देश में आ जाती है। सीहन बताती है कि अगर उसकी मॉम की तबीयत ज्यादा खराब नहीं होती तो वो कभी भी यहाँ वापस नहीं आती। सीहन अपने बेटे जीहन और अपनी बेटी जीताओ को सनग्लासेस पहनने के लिए कहती है। वे सीहन से पूछते हैं कि वे ऐसा क्यों कर रही है। सीहन कहती है कि यही फैशन है, पर सीहन का ग्लासेस पहनने का रियल रीजन ये था कि वो नहीं चाहती थी कि हंजू उसे पहचान ले। फिर वो वहाँ से जाने लगती है, पर तभी वो हंजू को अपने सामने देखती है। हंजू यहाँ पे अपने सिस्टर को पिक करने आया था, पर सीहन को ये लगता है कि ये हंजू की न्यू वाइफ है। फिर सीहन वहाँ से चुपचाप जाने लगती है, पर जीहन सीहन से पूछता है कि सीहन की शकल हंजू से बहुत मिलती है, ऐसा क्यों है? जिसे सुनते ही सीहन उसे मना करती है और कहती है कि हंजू बहुत बुरा है, वो बच्चों को किडनैप कर लेता है। पर जीहन और जीताओ को सीहन की बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता और फिर वो वहाँ से जाने लगते हैं। दूसरी तरफ हंजू की सिस्टर हंजू को कहती है उस छोटी बच्ची की शकल सीहन से बहुत मिलती है, कहीं वो सीहन की बेटी तो नहीं। पर वो हंजू को उसका पीछा करने के लिए बोलता है, जिससे हंजू मना कर देता है और बोलता है कि सीहन बहुत पहले ही मर चुकी है। पर हंजू की सिस्टर कहती है कि टेक्नोलॉजी काफी एडवांस है और एक फोटो को देखकर वो ये नहीं बोल सकता कि सीहन सच में मर चुकी है। जिस पे हंजू कहता है कि हंजू ने अपने आदमियों को सीहन को ढूंढने के लिए बोला था और अगर सीहन जिंदा होती तो हंजू के आदमी उसे ढूंढ ही लेते। पर हंजू की सिस्टर कहती है कि क्या पता कि सीहन उसके आदमियों से बच गई हो। फिर हंजू उसकी सिस्टर को सीहन के ग्रेव के पास लेकर जाता है।
और वो वही रोड था जहां सीहन और यन का एक्सीडेंट हुआ था। और हंजू की सिस्टर कहती है कि उसे तो सीहन और यन बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं, पर हंजू उसे मना कर देता है और कहता है कि यन बहुत ज्यादा स्पेशल थी। फिर हंजू अपने आदमियों को फोन करके सीहन की मॉम के बारे में पूछता है जो कि हॉस्पिटल में एडमिट थी। और वहीं दूसरी तरफ सीहन भी अपने मोम से मिलने गई हुई थी। सीहन अपनी मोम से कहती है कि वो इस बार दबाव को वापस ले आएगी। दरअसल दबाव वही बच्चा है जिसे सीहन ने हंजू को दे दिया था। सीहन अपनी मोम से कहती है कि वो इसके लिए हंजू के घर में मेड का रूप लेकर जाएगी, जिससे कि हंजू सीहन को ना पहचान सके। फिर सीहन वहाँ से हंजू के घर एक मेड का रूप लेकर जाती है और उसने मास्क पहना हुआ था ताकि हंजू उसे ना पहचान सके। वो देखती है कि वहाँ की एक मेड दबाव को खाना खिलाने की कोशिश कर रही थी, पर दबाव बिल्कुल भी नहीं खा रहा था। फिर सीहन वहाँ जाती है और खुद दबाव को खिलाने के लिए बोलती है, पर मेड सीहन को पीछे कर देती है और बोलती है कि दबाव सिर्फ मास्टर हंजू का बनाया हुआ खाना ही खाता है। और मेड वापस से दबाव को खाना खिलाने की कोशिश करती है, पर दबाव मना कर देता है और कहता है कि वो अपनी मोम के हाथ से ही खाना खाना चाहता है। फिर सीहन किचन में जाती है और दबाव के लिए खाना लेकर आती है, पर दबाव उसे खाने से मना कर देता है। फिर अगले सीन में हम हंजू को देखते हैं जिसने काफी ज्यादा ड्रिंक कर लिया था और उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे सीहन उसके सामने है, पर फिर हंजू को रियलाइज होता है कि ये सिर्फ एक धोखा है और सीहन तो मर चुकी है। अगले दिन मेड और सीहन फिर से दबाव को खाना खिलाने की कोशिश करते हैं कि तभी वहां पर हंजू आ जाता है और दबाव को खाना खाने के लिए बोलता है, पर दबाव हंजू को उसकी मॉम को लाने के लिए कहता है, जिसे हंजू बोलता है कि दबाव की मॉम बहुत बुरी थी और वो दबाव को छोड़कर चली गई, जिसे सुनकर सीहन को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। फिर सीहन खुद दबाव को खाना खिलाने की कोशिश करती है, पर पहले तो दबाव नहीं खाता। फिर सीहन कहती है कि अगर दबाव खाना खाएगा तो वो दबाव को उसकी मोम से मिल पाएगी, जिसे सुनकर हंजू को गुस्सा आ जाता है और वो सीहन को सुनाने लगता है। पर फिर वो सभी देखते हैं कि दबाव खाना खा रहा है और वे सभी ये देखकर शॉक्ड हो जाते हैं। तभी हंजू का सेक्रेटरी हंजू के पास आता है और उसे बताता है कि सीहन की मोम से मिलने के लिए कोई लड़की आई थी। और फिर सेक्रेटरी हंजू को हॉस्पिटल की सीसीटीवी फुटेज दिखाता है। तभी सीहन हंजू को टॉयलेट का बोलकर वहां से जाने की कोशिश करती है, लेकिन हंजू सीहन को पकड़ लेता है और सीहन से पूछने लगता है कि उसका यहाँ आने का असली मकसद क्या है। फिर हंजू जबरदस्ती सीहन का मास्क निकालने लगता है। जैसे ही वो मास्क हटाता है वो सीहन को पहचान नहीं पाता, क्योंकि सीहन ने अपने चेहरे को पेंट से कवर किया हुआ था। फिर हंजू सीहन को पकड़कर एक कमरे में लेकर जाता है और वो अपनी मेड को सीहन का मेकअप साफ करने के लिए कहता है, सीहन उसे रोकने की कोशिश करती है, पर वो उसकी कोई बात नहीं सुनता। और फिर जैसे ही सीहन का मेकअप हटता है, हंजू सीहन को पहचान लेता है और कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। फिर हंजू बोलता है कि वो सीहन को नहीं छोड़ेगा। जितना दर्द हंजू को पिछले पाँच सालों में हुआ है वो सीहन को उससे डबल देगा। जिस पर सीहन कहती है कि हंजू को ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है और वो सीहन के साथ ऐसा नहीं कर सकता। जिस पे हंजू कहता है कि सीहन को आइडिया भी नहीं है कि वो अब सीहन के साथ क्या करेगा। तभी सीहन को जीहन का फोन आता है, पर हंजू को ऐसा लगता है कि ये सीहन का नया हस्बैंड है, तो हंजू सीहन से उसका फोन छीन लेता है और हंजू जीहन से बात करने ही वाला था कि तभी सीहन हंजू से फोन छीन लेती है और काट देती है। और अब हंजू को लगता है कि पक्का सीहन ने किसी से शादी कर ली है, तो फिर वो एक रस्सी लाता है और सीहन को बांध देता है। वो कहता है कि इस गेट पर फेस लॉक लगा है और जैसे ही सीहन का नया हस्बैंड सीहन को बचाने आएगा, हंजू उसको पकड़ लेगा। फिर वो सीहन को वहीं बांधकर वहां से चला जाता है। थोड़ी देर के बाद जीहन सीहन का फोन ट्रैक करते हुए हंजू के घर आ जाता है और मेड जीहन को दबाव समझ लेती है। तो फिर जीहन उस रूम के बाहर आता है जहां हंजू ने सीहन को बंद किया हुआ था और जैसे ही जीहन फेस लॉक के सामने आता है वहां का लॉक खुल जाता है और फिर जीहन सीहन को खोल देता है। पर सीहन सोचती है अगर हंजू को जीहन के बारे में पता चला तो वो जीहन को सीहन से छीन लेगा। तो फिर सीहन जीहन को वहां से जाने के लिए कहती है और कहती है कि तुम किसी की नजरों में मत आना। फिर जीहन भी ऐसा ही करता है और वहां से चला जाता है। फिर सीहन जानबूझकर फेस लॉक को तोड़ देती है ताकि हंजू को ऐसा लगे सीहन लॉक को तोड़कर वहां से भागी है। फिर हंजू अपने ऑफिस में बैठा हुआ था, तभी सेक्रेटरी वहां आता है और उसे बताता है कि सीहन भाग गई है। फिर हंजू और सेक्रेटरी वहां पर आते हैं जहां मेड हंजू को बताती है कि दबाव सीहन के पास गया था। दरअसल वो जीहन को ही दबाव समझ रही थी। फिर सेक्रेटरी हंजू को आइडिया देता है कि क्यों ना वो कुछ ऐसा करे जिससे दबाव खुद ही सीहन से नफरत करने लगे, जिससे हंजू भी मान जाता है और सेक्रेटरी को ऐसा ही कुछ करने के लिए कहता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि हंजू सीहन को मिलने के लिए बुलाता है और वो उसे एक पेपर पर साइन करने के लिए कहता है। पर सीहन हंजू से पूछती है कि ये किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट है। हंजू सीहन को उसे पढ़ने के लिए कहता है। जैसे ही सीहन उस कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ती है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और फिर सीहन हंजू से पूछती है कि क्या हंजू सच में सीहन को दबाव से मिलने देगा।
फिर हंजू बोलता है कि इसमें एक शर्त है जो कि सिहन को माननी पड़ेगी। सिहन हंजू से उस शर्त के बारे में पूछती है तो हंजू बताता है कि सिहन दबाव को ये नहीं बता सकती कि वो ही उसकी असली मॉम है, जो सुन के सिहन को बहुत बुरा लगता है, लेकिन फिर भी दबाव के साथ रहने का ये उसके पास आखिरी मौका था। तो फिर सिहन हंजू की इस शर्त को मान लेती है और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देती है। फिर बाद में सिहन दबाव के लिए गेम लेकर आती है, पर दबाव सिहन पे ध्यान नहीं देता। फिर सिहन दबाव के साथ कंपटीशन करने के लिए कहती है, जिससे दबाव भी उसके साथ खेलने लगता है और हंजू ये सब ऊपर से देख रहा था। फिर थोड़ी देर के बाद मेड दबाव के बॉल को साफ कर रही थी, पर एक मेड से गलती से दबाव का बॉल टूट जाता है। तो फिर वो डिसाइड करती है कि वो सीहन को इस सिचुएशन में फंसा देगी। फिर मेड सीहन को उस बॉल को उठाने के लिए बोलती है और खुद वहाँ से चली जाती है। फिर सीहन उस बॉल को उठाने लगती है, पर तभी वहाँ पर दबाव आ जाता है और सीहन को धक्का दे देता है। वो सीहन पर चिल्लाने लगता है कि ये बाउल दबाव की मॉम का था। सीहन दबाव को शांत कराने की कोशिश करती है, पर दबाव सीहन पे चिल्लाकर वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में सीहन उस बाउल को ठीक कर रही थी, तभी हंजू वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि सीहन को इस बाउल को ठीक करने की कोई जरूरत नहीं है। वैसे भी हंजू उस बाउल को फेंकने वाला था, जिसे सुन के सीहन हंजू पर गुस्सा हो जाती है और उसे सुनाने लगती है कि हंजू दबाव के साथ ऐसा क्यों कर रहा है, जिससे हंजू उल्टा सीहन को ही सुनाने लगता है कि वो सीहन ही थी जो दबाव को छोड़कर गई थी और अब वो दबाव से प्यार करने का झूठा नाटक कर रही है। सीहन बोलती है कि वो मानती है कि दबाव को छोड़ना उसकी बहुत बड़ी गलती थी, पर अब वो दबाव फिर से कभी नहीं छोड़ेगी और हमेशा उसके साथ रहेगी। फिर सीहन वहाँ से अपने घर जाने लगती है। तभी सीहन को जीहन फोन करता है और बताता है कि जीताओ को बुखार हो गया है। तो फिर सीहन जल्दी से घर आती है। अगले दिन हंजू और दबाव सीहन का इंतजार कर रहे थे, पर सीहन नहीं आती तो हंजू दबाव को एक मेड के साथ स्कूल जाने के लिए बोलता है। फिर जैसे ही दबाव को स्कूल में लेकर जाती है, वो दबाव को उसको मॉम बोलने के लिए कहती है, पर दबाव उसको मना कर देता है और बोलता है कि बाई उसकी मॉम नहीं बन सकती, जिसे सुनकर बाई को गुस्सा आ जाता है। फिर तभी एक और बच्चे की मॉम अपने बच्चे को लेकर स्कूल में आती है और फिर वो औरत दबाव को सुनाने लगती है। वो कहती है कि दबाव की कोई माँ नहीं है और फिर वो दबाव को धक्का भी दे देती है। इतना सब होने के बाद भी वो बाई कुछ नहीं करती और वो दबाव से कहती है कि अगर दबाव बाई से माफी मांगेगा और उसको उसकी मॉम बुलाएगा तो बाई दबाव की हेल्प करेगी, लेकिन फिर भी वो इससे मना कर देता है। और तभी वहाँ पर सिहान आ जाती है वो बाई और उस लेडी को सुनाने लगती है। फिर वो लेडी सीहन की बेइज्जती करते हुए उससे कहती है वो सिर्फ दबाव की एक नैनी है और सीहन उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। तभी सीहन उस लेडी के पास जाती है और उसको एक थप्पड़ मार देती है। वो कहती है कि उसको नहीं पता कि सीहन क्या क्या कर सकती है। थप्पड़ खाने के बाद वो लेडी बहुत गुस्से में आ जाती है। वो कहती है कि ये स्कूल की जो कंपनी है उसमें उसके हस्बैंड काम करते हैं और अगर सीहन ने अभी उससे माफी नहीं मांगी तो वो लेडी दबाव को इस स्कूल से निकलवा देगी। फिर ये सुनते ही सीहन उस लेडी को फिर से एक थप्पड़ मार देती है और कहती है कि जो उस लेडी से हो सकता है वो कर सकती है। फिर वो लेडी अपने पति को फोन करने लगती है और दूसरी तरफ सीहन भी किसी को फोन करती है। जैसे ही वो लेडी अब अपने पति को दबाव को स्कूल से निकलवाने की बात करती है, उसका पति उसी को सुनाने लगता है। वो कहता है कि उसे नौकरी से निकाल दिया गया है और अब वो उसे वापस से फोन ना करे। फोन काटते ही वो लेडी सीहन से माफी मांगती है और फिर वो वहाँ से चली जाती है। उसके वहाँ से जाने के बाद सीहन दबाव को अम्यूजमेंट पार्क ले जाने लगती है, पर बाई सीहन को रोकती है। वो कहती है कि सीहन दबाव को यहाँ से नहीं ले जा सकती, जिस पर वो उसे कहती है कि दबाव को कहाँ लेकर जाना है इसके लिए सीहन को किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, जिसे सुनकर बाई चिढ़ जाती है और वो सीहन से कहती है कि मेरी और हंजू की जल्दी ही शादी होने वाली है और फिर वो दबाव की मॉम बन जाएगी। जिस पे सीहन कहती है कि हंजू से शादी का तो नहीं पता, पर एक बाई कभी भी दबाव की मोम नहीं बन पाएगी। और फिर सीहन दबाव को लेकर वहाँ से चली जाती है। सीहन के वहाँ से जाने के बाद बाई हंजू को फोन करती है और उससे सीहन की शिकायत करने लगती है। फिर शाम को हंजू सीहन और दबाव से बात करता है। फिर वो दबाव को अंदर जाने के लिए कहता है और फिर सीहन से कहता है कि उसे कल से यहाँ पर आने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो सीहन को नौकरी से निकाल रहा है। जिसे सुन के सीहन शॉक्ड हो जाती है और हंजू से पूछती है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, जिस पर हंजू कहता है कि पहले तो सीहन ने स्कूल में बाकी पेरेंट्स से झगड़ा किया और फिर वो दबाव को वहाँ से लेकर चली गई। जिस पर सीहन कहती है कि वो लेडी दबाव की बहुत इंसल्ट कर रही थी और इतना ही नहीं उस लेडी ने दबाव को धक्का भी दिया। और रही बात स्कूल की, तो दबाव को उस स्कूल में जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि वो लोग दबाव को बहुत परेशान करते हैं। जिसके बाद हंजू सीहन से कहता है कि ठीक है, पर फिर भी सीहन आज बहुत लेट आई थी, इसीलिए वो उसे नहीं रख सकता। जिस पर सीहन बोलती है कि वो आगे से कभी ऐसा नहीं करेगी। जिसके बाद सीहन अपने घर आ जाती है।
सीहन के घर आने के बाद जीहन और जीताओ सीहन को उसकी जॉब छोड़ने के लिए बोलते हैं, क्योंकि सीहन उस जॉब की वजह से बहुत ज़्यादा थक जाती है। पर सीहन कहती है कि वो ये जॉब करना चाहती है और उन्हें फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो इस जॉब से बहुत ज़्यादा खुश है। फिर अगली सुबह जैसे ही सीहन जीहन और जीताओ को स्कूल छोड़ने के लिए जाने लगती है तो जीहन सीहन से बोलता है कि वे खुद स्कूल चले जाएंगे और मॉम को अपनी जॉब पर जाना चाहिए। फिर सीहन वहाँ से अपनी जॉब पर चली जाती है। सीहन के वहाँ से जाने के बाद जीहन जीताओ को अकेले ही स्कूल भेज देता है और खुद सीहन का पीछा करने लगता है, क्योंकि वो हंजू को ये बोलना चाहता था कि वो उसकी मॉम से इतना ज़्यादा काम ना करवाए। फिर जैसे ही जीहन हंजू के घर पहुंचता है तो वो देखता है कि सीहन अभी तक वहां नहीं आई है, पर तभी हंजू उसे देख लेता है और उसको दबाव समझने लगता है और जीहन से बोलता है कि उसे तो अभी होमवर्क करना चाहिए। जीहन भी हंजू की कंफ्यूजन को नहीं मिटाता और ऊपर होमवर्क करने के लिए बोलकर वहां से चला जाता है। फिर यहाँ हंजू को कुछ गड़बड़ लग रही थी, पर तभी सीहन वहाँ आ जाती है, जिसे देखकर हंजू बोलता है कि सीहन आज भी लेट है। पर सीहन बोलती है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि रोड पर बहुत ट्रैफिक था, जिससे हंजू कहता है कि उसको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ट्रैफिक था या नहीं, वो नहीं चाहता कि कोई भी लेट आए। जीहन भी वहीं छुपकर उनकी बातें सुन रहा था। तभी दबाव जीहन को देख लेता है और वो दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि उन दोनों की शक्ल बिल्कुल एक जैसी है। जीहन बोलता है कि वो तो यहाँ अपनी मॉम के पीछे आया था। फिर वो समझ जाते हैं कि जीहन की मॉम ही दबाव की मॉम है और दबाव बताता है कि दबाव के डैड ही जीहन के डैड हैं। फिर वो देखते हैं कि हंजू सीहन को जॉब से निकालने ही वाला था। तभी जीहन दबाव को एक आइडिया देता है कि जीहन दबाव बनकर डैड के पास जाएगा और उनको बोलेगा कि वो मॉम को जॉब से ना निकाले और उन्हें जाने से रोक ले। वो भी ऐसा ही करता है और जीहन दबाव के कपड़े पहनकर सीहन और हंजू के पास जाता है। वो बोलता है कि डैड सीहन को नौकरी से मत निकालो, क्योंकि दबाव को सीहन बहुत पसंद है। जिस पे हंजू बोलता है कि सीहन टाइम पे नहीं आती है, इसीलिए वो सीहन को निकाल रहे हैं। जिस पर जीहन ये बोल देता है कि सीहन अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए जाती है, जिसकी वजह से वो आने में लेट हो जाती है। ये सुनकर हंजू भी चिढ़ जाता है और वो बोलता है कि डिवोर्स देने के बाद भी सीहन ने किसी और से शादी करके एक और बच्चा भी कर लिया, मगर फिर भी दबाव के लिए हंजू सीहन को एक और चांस देता है।
फिर शाम को सीहन जीताओ को स्कूल से लाने के लिए जाती है और हंजू भी वहां आ जाता है। जीताओ हंजू से बोलती है कि वो उसकी मोम से ज्यादा काम ना करवाए, पर हंजू बोलता है कि वो उसकी मोम से ज्यादा काम नहीं करवाते, उसकी मोम ही हमेशा गड़बड़ करती रहती है। फिर सीहन जीताओ को साइड में भेज देती है। तो हंजू सीहन से कहता है कि सीहन तो कहती थी कि वो मुझसे बहुत प्यार करती है, तो फिर उसने किसी और से शादी क्यों कर ली? जिस पर सीहन कहती है कि ये बहुत पहले की बात है, जिसे सुनते ही हंजू को गुस्सा आ जाता है और फिर वो सीहन को बोलता है कि आगे से उसे नौकरी पर आने की जरूरत नहीं है और फिर वो वहाँ से चला जाता है। जीहन को भी इस बात का पता चल जाता है कि हंजू ने उसकी मोम को नौकरी से निकाल दिया है। तो फिर वो दबाव को फोन करता है और बोलता है कि कल वो दोनों एक दूसरे की जगह ले लेंगे। दबाव भी उसकी बात मान लेता है। फिर अगले दिन जीहन दबाव की जगह उसके स्कूल में चला जाता है, जहाँ कुछ बच्चे फिर से उसको परेशान करने लगते हैं। वे बार-बार उसका मजाक उड़ा रहे थे। जीहन गुस्से में आकर उन्हें धक्का दे देता है। तभी टीचर वहाँ पर आती है और वो जीहन को ही डांटने लगती है। जीहन टीचर को बताने की कोशिश भी करता है कि वो बच्चे ही उसे परेशान कर रहे थे, लेकिन टीचर उसकी एक बात नहीं सुनती और हंजू को स्कूल में बुला लेती है। जैसे ही हंजू स्कूल में आता है, टीचर हंजू को जीहन की कंप्लेन करने लगती है, पर हंजू टीचर की बातों पर कुछ ज्यादा ध्यान नहीं देता और फिर वो जीहन से सच्चाई पूछने लगता है। जीहन बताता है कि वे बच्चे ही उसे पहले परेशान कर रहे थे और फिर बाद में जब उसने टीचर को सच बताया तो टीचर ने भी उसकी बात नहीं सुनी, जिसे सुनकर टीचर गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि जीहन झूठ बोल रहा है। पर हंजू टीचर को चुप कराता है और बोलता है कि मेरा बेटा झूठ नहीं बोलता। टीचर कहती है कि ठीक है, पर आपका बच्चा ठीक नहीं है और इसीलिए वो आगे इस स्कूल में नहीं रह सकता। जिस पर हंजू कहता है कि वो तो टाइम ही बताएगा कि कौन स्कूल में रहेगा और कौन नहीं रहेगा। फिर हंजू किसी को मैसेज करता है। तभी टीचर को स्कूल के डायरेक्टर का कॉल आता है। फोन उठाते ही डायरेक्टर टीचर को डांटने लगते हैं और कहते हैं कि उसने यहाँ के सबसे अमीर आदमी को नाराज किया है, इसीलिए अब उसे स्कूल छोड़ना पड़ेगा। फिर डायरेक्टर फोन काट देता है। फोन कट होने के बाद टीचर हंजू से माफी मांगती है, पर हंजू उसे इग्नोर कर देता है और अपने बेटे से बोलता है कि अगर आगे से कोई उसे परेशान करे तो वो हंजू को बता सकता है। फिर हंजू जीहन को लेकर घर जाने लगता है, पर रास्ते में जीहन अपने डैड से बोलता है कि उन्होंने सीहन को नौकरी से निकाल दिया तो उन्हें सीहन को अपनी कंपनी में जॉब देना चाहिए। जिस पे हंजू कहता है कि ठीक है, वो सीहन को इंटरव्यू के लिए बुला लेगा, लेकिन वो सीहन को जॉब उसके स्किल के बेस पर ही देगा।
फिर बाद में हंजू का मैनेजर सीहन को बुलाता है और फिर उसे एक कोई भी कंप्यूटर हैक करने के लिए बोलता है और कहता है कि अगर उसने ऐसा कर लिया तो उसे यहाँ पर नौकरी मिल जाएगी। उसे सुनकर सीहन कहती है कि ये तो बहुत आसान है और फिर वो हैक करना शुरू कर देती है। तभी मैनेजर को फोन आता है कि कंपनी के सीईओ का कंप्यूटर हैक हो गया है, जिसे सुनकर वो शॉक्ड हो जाते हैं और ऐसा सीहन ने ही किया था। फिर हंजू सीहन को अपने ऑफिस में बुलाता है और प्रेसिडेंट की मैनेजर बनने की पोस्ट को ऑफर करता है और सीहन भी इसके लिए मान जाती है। फिर वहाँ से हंजू घर आ जाता है। तभी बाई वहाँ आती है और वो दबाव के पास जाने की कोशिश करती है, पर दबाव उससे दूर भाग जाता है। फिर बाई हंजू से कहती है कि उसे लगता है कि दबाव को कुछ हो गया है, क्योंकि कभी तो वो सही से बोलता है लेकिन कभी नहीं बोलता। इन्हें ये नहीं पता था कि दबाव और जीहन अपनी जगह चेंज करते रहते हैं। फिर हंजू को भी थोड़ा अजीब लगता है, पर दबाव हंजू से कहने की कोशिश करता है कि वो ठीक है, पर हंजू उसकी बात नहीं सुनता और डॉक्टर को बुला लेता है। डॉक्टर बताते हैं कि दबाव को माइंड सिंड्रोम हुआ है। फिर डॉक्टर के वहां से जाने के बाद दबाव हंजू को बोलता है कि अगर हंजू उसकी मॉम के साथ वापस आ जाएगा तो वो ठीक हो जाएगा। जिसके बाद हंजू दबाव से पूछता है कि क्या दबाव जानता है कि सीहन ही उसकी मॉम है, जिस पर दबाव हाँ कह देता है। फिर हंजू को ऐसा लगता है कि दबाव को माइंड सिंड्रोम सीहन की वजह से ही हुआ है, तो फिर हंजू गुस्से में आकर सीहन के पास जाता है और फिर वो सीहन का गला पकड़ लेता है। वो उसको हंड्रेड मिलियन देता है और कहता है अगर सीहन अगले दो दिन में देश छोड़कर नहीं गई तो वो सीहन को नहीं छोड़ेगा। फिर वहाँ से सीहन घर आ जाती है और वो बहुत रो रही थी कि तभी जीहन उसके पास आता है। फिर सीहन जीहन से बोलता है कि वे वापस अब्रॉड जा रहे हैं। यह सुनते ही जीहन दबाव को मैसेज कर देता है कि वो अब्रॉड जा रहे हैं, पर दबाव की जगह वो मैसेज हंजू देख लेता है और उसको लगता है कि वो मैसेज सीहन ने ही किया है। तभी हंजू को उसके मैनेजर का फोन आता है। वो उसे बताता है कि दबाव सीहन के पास जा रहा है। हंजू मैनेजर को दबाव पर नजर रखने के लिए बोलता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि दबाव सीहन के घर पर पहुंच जाता है। जीताओ दबाव को देखकर कंफ्यूज हो जाती है, पर जीहन पे इसका कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद जीहन भी बता देता है कि वही दबाव की जगह कई बार गया है, जिसे सुनकर सीहन शॉक्ड हो जाती है। इसके बाद वो खुश भी हो जाती है क्योंकि इसका मतलब था कि दबाव को कोई बीमारी नहीं है। फिर जीहन बोलता है कि वो दबाव की जगह डैड के पास चला जाएगा और दबाव आपके साथ यहाँ रह सकता है, जिसके लिए सीहन भी मान जाती है। फिर जीहन दबाव बनकर घर वापस आ जाता है।
जहाँ फिर हंजू की सिस्टर झोंग सियान आती है। वे आपस में बात कर ही रहे थे। हंजू अपने सिस्टर को सीहन पर नजर रखने के लिए बोलता है। वो कहता है कि मैं चाहता हूँ तुम ही शीहन को एयरपोर्ट छोड़ने के लिए जाओ। तो झोंग शियान भी इसके लिए मान जाती है और वो शीहन के घर चली जाती है। जैसे ही वो अंदर जाती है वो दबाव को वहाँ पर देखती है और शॉक्ड हो जाती है, क्योंकि अभी तो दबाव हंजू के साथ था और अब वो यहाँ पर कैसे हो सकता है। जिसके बाद झोंग शियान सीहन को सारा सच बताने के लिए कहती है। फिर सीहन झोंग शियान को बताने लगती है कि दबाव बिल्कुल ठीक है और उसे कोई बीमारी नहीं है। पर झोंग सियान हंजू को फोन करके बताने ही वाली थी कि दबाव सीहन के घर पर है, पर जैसे ही झोंग सियान हंजू को फोन करती है वो बताती है कि उसने और दबाव ने अभी डिनर किया है। ये सुनते ही झोंग शियान तो शॉक्ड हो जाती है और उसे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। फिर सीहन झोंग शियांग को सब सच बताने लगती है कि जो अभी हंजू के साथ है वो सीहन का ही बेटा है और सीहन के साथ अभी दबाव है। पर तभी जी ताओ भी वहाँ पर आ जाती है और झोंग सियान सीहन से पूछती है कि ये कौन है, तो सीहन बताती है कि ये सीहन की ही बेटी है, जिसे सुन के झोंग शियान को लगता है कि सीहन ने फिर से शादी कर ली है। पर सीहन बताती है कि ऐसा नहीं है, दबाओ जीहन और जीताओ तीनों सीहन और हंजू के ही बच्चे हैं। ये सुनते ही झोंग सियान बहुत खुश हो जाती है और फिर वो सीहन से पूछती है कि सीहन ने इसके बारे में हंजू को क्यों नहीं बताया। वो तो ये जान के बहुत खुश होगा, जिस पर सीहन मना करती है और कहती है कि हंजू उससे नफरत करता है और अगर उसे इसके बारे में पता चला तो वो उससे उनके बच्चे छीन लेगा, जिस पर वो भी हाँ कहती है। फिर सीहन वहाँ से चली जाती है। सीहन के वहाँ से जाने के बाद झोंग शियान दबाव से पूछती है कि क्या वो चाहता है कि उसकी मॉम और डैड साथ आ जाएं। दबाव भी इसके लिए हाँ कहता है। तो झोंग शियान दबाव के कान में एक प्लान बताने लगती है, जिसके लिए दबाव भी मान जाता है। फिर अगले सीन में हम हंजू को देखते हैं, जो जैसे ही टीवी ऑन करता है वो दबाव को टीवी पर देखता है, जो कि एक इंटरव्यू में बोलता है कि वो चाहता है कि उसके डैड उसकी कस्टडी दबाव के मॉम को दे दे, क्योंकि वो अब अपनी मॉम के साथ रहना चाहता है। हंजू को ऐसा लगता है कि ये सब सीहन ने दबाव से करवाया है। तभी हंजू को उसके डैड का फोन आता है, जो उसे डांटते हुए कहते हैं कि तुमने सीहन को अभी तक रास्ते से क्यों नहीं हटाया। हंजू उनसे कहता है कि वो फिक्र ना करे, वो सीहन को खुद दबाव की कस्टडी हंजू को वापस देने के लिए मजबूर कर देगा।
फिर वहाँ से हंजू दबाव को लेकर सीहन के घर जाता है। सीहन हंजू को वहाँ देखकर शॉक्ड हो जाती है। फिर सीहन दबाव को साइड में ले जाकर पूछती है कि ये टीवी शो वाला आइडिया किसका था। दबाव बता देता है कि ये आइडिया झोंग सियान का था। फिर सीहन सोचती है कि अगर झोंग सियान जीहन को लेकर घर आ गई तो हंजू को ट्विंस के बारे में पता चल जाएगा। तो सीहन दबाव को हंजू का ध्यान बटाने के लिए कहती है ताकि सीहन झोंग सियान को फोन करके घर लेट आने के लिए बोल सके। फिर जैसे ही सीहन झोंग सियान को फोन करती है, वो देखती है कि झोंग सियान अपना फोन तो वहीं पर भूल गई है। हंजू सीहन से बोलता है कि झोंग सियान का फोन यहाँ क्या कर रहा है। फिर हंजू बोलता है कि वो मान गया है कि सीहन बहुत स्मार्ट है, उसने मेरी सिस्टर और मेरे बेटे को अपनी साइड कर लिया, पर अब वो सीहन को और कुछ करने नहीं देगा। हंजू ये बातें कर ही रहा था कि तभी झोंग शियान जीहन को लेकर वहाँ आ जाती है। हंजू जीहन को देखने ही वाला था कि झोंग शियान जीहन को लेकर वहाँ से भाग जाती है। हंजू उनके पीछे जाने की कोशिश करता है पर सीहन उसे रोक लेती है। हंजू सीहन से कहता है कि अगर सीहन दबाव की कस्टडी वापस हंजू को दे देगी तो वो उसे वन बिलियन देगा, पर सीहन इससे मना कर देती है और कहती है कि उसको पैसों की कोई जरूरत नहीं है, वो बस दबाव के साथ रहना चाहती है। जिसे सुनकर हंजू को बहुत गुस्सा आ जाता है और उसे बोलता है कि तुम दबाव को पाने के लायक नहीं हो क्योंकि तुम दबाव को कुछ नहीं दे सकती। जिसे सुनकर सीहन को गुस्सा आ जाता है और फिर वो हंजू को सुना देती है कि वो भी बिल्कुल भी अच्छा फादर नहीं है। जिसके बाद हंजू अपने सेक्रेटरी को फोन करता है और वो उससे कहता है कि वो चाहता है कि लुओ फैमिली बैंकरप्ट हो जाए और लुओ सीहान उसके पैरों में गिरकर माफी मांगे। फिर हंजू दबाव को लेकर वहाँ से चला जाता है। फिर सीहन अपने डैड और स्टेप मॉम से मिलने के लिए जाती है, जहाँ जाते ही सीहन की स्टेप मॉम सीहन को सुनाने की कोशिश करती है, पर सीहन उल्टा उसे ही सुना देती है। सीहन के डैड सीहन को दबाव की कस्टडी हंजू को वापस करने के लिए कहते हैं ताकि फिर हंजू लुओ फैमिली को छोड़ दे, पर सीहन उन्हें कहती है कि वो ऐसा नहीं करेगी और फिर सीहन वहाँ से जाने की कोशिश करती है, पर उसके डैड सीहन को रोकते हैं और कहते हैं कि वो सीहन को कंपनी के सिक्स परसेंट शेयर्स देंगे, मगर फिर भी सीहन उन्हें मना कर देती है। फिर सीहन की स्टेप मॉम सीहन को थप्पड़ मारने की कोशिश करती है, मगर उल्टा सीहन ही उन्हें थप्पड़ लगा देती है। फिर सीहन के डैड सीहन को कंपनी के फोर्टी परसेंट शेयर्स देने का ऑफर करते हैं, पर सीहन कहती है कि हंजू ने उनको वन बिलियन का ऑफर दिया था, तो क्या उन्हें लगता है कि सीहन उनकी बात मान लेगी। फिर सीहन उनसे कहती है कि वो उनकी दो शर्तों पर मदद कर सकती है। तो उसके डैड सीहन से पूछते हैं कि वो क्या चाहती है, तो सीहन बताती है कि उसकी पहली शर्त तो ये है कि उसकी स्टेप मॉम उसके पैरों में गिरकर उससे माफी मांगे, जिस पर उसके डैड मान जाते हैं और अपनी वाइफ को सीहन के पैरों में गिरा देते हैं। फिर सीहन बोलती है कि उसके डैड सारी कंपनी को सीहन के नाम कर दे, जिससे कि उनके सारे उधार भी सीहन को ही भरनी पड़ेगी। पर सीहन के स्टेप मॉम डैड को ऐसा करने से मना करती है। तभी सीहन की स्टेप सिस्टर भी वहाँ आ जाती है और वो कहती है कि डैड को ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो हंजू के सेक्रेटरी को जानते हैं और वो उसके सेक्रेटरी से बोलेगी कि उन्होंने सीहन को उनकी फैमिली से बाहर निकाल दिया है, जिससे कि वो लुओ फैमिली को माफ कर दे। तो फिर सीहन वहाँ से चली जाती है। फिर सीहन के स्टेप सिस्टर हंजू के सेक्रेटरी से मिलने के लिए जाती है। हंजू का सेक्रेटरी बोलता है कि वो उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। लुओ फैमिली को बचाने के लिए अब एक ही रास्ता है कि सीहन दबाव की कस्टडी हंजू को दे दे। फिर वो सेक्रेटरी वहाँ से चला जाता है। तभी सीहन वहाँ आती है और हंजू से मिलने उसके ऑफिस में चली जाती है। उसकी स्टेप सिस्टर भी सीहन के पीछे पीछे आ जाती है। सीहन हंजू पे गुस्सा करने लगती है और वो उससे पूछती है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, अगर वो लुओ फैमिली के बिजनेस को बंद करेगा तो इससे हजारों लोगों की जॉब चली जाएगी। जिस पर हंजू कहता है कि उसको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जब तक सीहन दबाव की कस्टडी हंजू को नहीं देगी वो ऐसा नहीं करेगा। ये सुनकर सीहन बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है कि अगर ऐसा है तो सीहन दबाव को लेकर अब्रॉड चली जाएगी। सीहन के स्टेप सिस्टर को लगता है कि हंजू ये सुन के बहुत गुस्सा हो जाएगा तो वो डर कर वहाँ से भाग जाती है। हंजू सीहन की ये बात सुनकर गुस्सा हो जाता है। वो कहता है कि अगर सीहन ने दबाव को कहीं भी ले जाने का सोचा तो सीहन की बच्ची और उसकी मॉम के साथ जो भी होगा हंजू इसका जिम्मेदार नहीं होगा। तभी सीहन को फोन आता है। उसे पता चलता है कि उसकी मॉम का हॉस्पिटल बिल बढ़ा दिया गया है। ये सुनते ही सीहन बहुत गुस्सा हो जाती है और फिर वो वहाँ से चली जाती है। और फिर सीहन अपने घर आती है। तभी हंजू वहाँ पर आता है और तभी झोंग सियान भी वहाँ आ जाती है। हंजू बोलता है कि वो झोंग सियान से बात बाद में करेगा। फिर वो यहाँ पर सीहन से पूछता है कि क्या वो कस्टडी देने के लिए तैयार है। तभी दबाव और जीताओ अंदर आ जाते हैं, जिन्हें देखकर हंजू दबाव से पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। इसके बाद उसे पता चलता है कि जी हन उसके घर पर दबाव बनकर रह रहा है। फिर हंजू दबाव को लेकर घर वापस आ जाता है। घर आने के बाद हंजू को एक फोन आता है और जैसे ही वो फोन उठाता है कोई उसे बोलता है कि अगर उसे अपना बेटा चाहिए तो उसे हंड्रेड मिलियन देना पड़ेगा। फिर हंजू को लगता है कि कोई उससे झूठ बोल रहा है क्योंकि दबाव तो उसके साथ है। पर फिर जब सीहन को इसके बारे में पता चलता है तो वो और झोंग सियान दोनों हंजू के पास जाते हैं, जहां हंजू को पता चलता है कि सीहन का एक बेटा है, पर उसे ऐसा लगता है कि उसका ये बेटा भी किसी और का ही है। फिर सीहन हंजू के फोन को ले लेती है, जिस पर किडनैपर का फोन आता है जो उसे अब 200 मिलियन देने के लिए बोलता है।
झोंगशियान बोलती है कि उसके पास हंड्रेड मिलियन ही है। फिर सीहन हंजू से पैसे मांगने लगती है, पर हंजू बोलता है कि वो सीहन के बच्चे को बचाने के लिए पैसे क्यों देगा। झोंगशियान को यहाँ पर गुस्सा आ जाता है और वो हंजू को यहाँ पर बताने ही वाली थी कि जीहन उसी का बेटा है कि तभी सीहन के पास पुलिस का फोन आता है। वो उसे बताते हैं कि हमने आपका बेटा रेस्क्यू कर लिया है। फिर सीहन और झोंगशियान बिना हंजू को सच बताए वहाँ से चले जाते हैं। फिर सीहन जीहन से जाकर मिलती है। वहीं झोंगशियान सीहन से माफी मांगती है कि वो हंजू को सच सच बताने ही वाली थी, पर अब वो पूरी कोशिश करेगी कि हंजू को ट्विंस के बारे में पता ना चलने दे। अगले सीन में हम दबाव को देखते हैं जो कि जीहन के बारे में सोच रहा था। तभी हंजू उसके पास आता है और बोलता है कि क्या वो सीहन के पास जाना चाहता है। दबाव भी हाँ कहता है और हंजू भी उसके बेटे से मिलना चाहता था। फिर हंजू दबाव को लेकर सीहन के घर पर चला जाता है। जैसे ही हंजू वहां पहुंचता है वो सीहन को जीहन से मिलने के लिए बोलता है, पर सीहन बहाना बना देती है कि जीहन अभी बाहर खेलने गया है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि हंजू जीहन से मिले। फिर सीहन साइड में जाकर जीहन को मैसेज कर देती है कि वो घर पर ना आए। फिर वो सभी लोग खाना खाने लगते हैं। हंजू फिर से सीहन से जीहन के बारे में पूछता है तो सीहन ये बोल देती है कि जीहन अपने डैड के साथ बाहर गया है, जो सुन के हंजू को बहुत बुरा लगता है। फिर दबाव अपने डैड से जीताओ को घर ले जाने के लिए पूछता है, जिस पर हंजू हाँ कह देता है। फिर जीताओ बोलती है कि क्यों ना दबाव ही हमारे घर रुक जाए, और दबाओ भी सीहन के घर पर रहना चाहता था, पर हंजू इसके लिए मना कर देता है। पर दबाओ कहता है कि वो सिर्फ एक रात के लिए वहाँ रुकना चाहता है, जिससे हंजू मान जाता है। फिर अगले दिन हंजू अपने डैड से बात कर रहा था, क्योंकि उसके डैड हंजू से पूछते हैं कि क्या सीहन ने दबाओ की कस्टडी हंजू को दे दी, पर हंजू मना करता है, जिस पर उसके डैड गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं कि चाहे हंजू को कुछ भी करना पड़े उसे दबाओ की कस्टडी वापस लेनी ही होगी। फिर वो हंजू से बोलते हैं कि वो कल दबाव से मिलने आ रहे हैं। फिर फोन काटने के बाद हंजू सीहन को फोन करता है और उसे दबाव को घर लाने के लिए बोलता है, क्योंकि दबाव के दादाजी उससे मिलने आने वाले हैं। फिर सीहन इसके लिए हाँ कह देती है और फोन काट देती है। जीहन भी उसकी ये बातें सुन लेता है। वो सीहन से बोलता है कि वो भी अपने दादाजी से मिलना चाहता है, तो क्या वो दबाव की जगह वहाँ जा सकता है। फिर सीहन इसके बारे में दबाव से पूछती है, जिसके लिए वो भी हाँ कह देता है। तो फिर सीहन दबाव की जगह जीहन को हंजू के पास लेकर चली जाती है। फिर जैसे ही जीहन अपने दादाजी से मिलता है, उसके दादाजी उसे गिफ्ट देने लगते हैं। जीहन इसके लिए मना कर देता है और बोलता है कि मुझे कोई गिफ्ट नहीं चाहिए। फिर हंजू जीहन को ऊपर जाकर खेलने के लिए बोलता है और फिर हंजू अपने डैड से बात करने लगता है। उसके डैड हंजू से कहते हैं कि क्यों ना हंजू सीहन से वापस से शादी कर ले, जिससे दबाव भी खुश रहेगा। पर हंजू बोलता है कि सीहन की पहले से ही शादी हो चुकी है, जिसे सुनकर उसके डैड को बहुत बुरा लगता है। तभी ऊपर से कुछ टूटने की आवाज़ आती है और तभी हंजू ऊपर जाकर देखता है। वो देखता है कि जीहन ने एक पॉट को तोड़ दिया था, मगर हंजू बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। हंजू के वहाँ से जाने के बाद जीहन उस पॉट को उठाने लगता है, जिससे उसके हाथ में चोट लग जाती है। तो वो वहाँ से सीधा अपनी मॉम के पास आ जाता है। फिर हंजू की मेड उसे बताती है कि दबाव उसे कहीं नहीं मिल रही है। जीहन जीहन से बोलता है कि डैडी उसे प्यार नहीं करते, उन्होंने उसे पॉट खुद ही उठाने दिया। जिस पे सीहन जीहन को समझाती है कि ऐसा नहीं है, उसके डैडी उससे बहुत प्यार करते हैं। तभी वहाँ पर हंजू भी आ जाता है। फिर वो जीहन को वहाँ से ले जाने लगता है, पर जीहन उसके साथ जाने से मना कर देता है और कहता है कि वो मम्मी के साथ ही रहना चाहता है। जिस पे हंजू बोलता है कि अगर दबाव उसके साथ चलेगा तो हंजू सीहन को वापस से निनी की जॉब पर रख लेगा। जिस पर सीहन बोलती है कि सीहन को हंजू के एहसानों की जरूरत नहीं है, वो हंजू के घर का रेंट दे देगी। फिर सीहन जीहन को अंदर लेकर जाती है और दबाव को उसके डैड के साथ जाने के लिए बोलती है। फिर वो दबाव को बाहर ले आती है। जैसे ही हंजू दबाव को देखता है वो थोड़ा शॉक्ड हो जाता है कि अचानक से दबाव के कपड़े कैसे बदल गए। फिर सीहन बोलती है कि उसके कपड़े मैंने बदले हैं। फिर हंजू सीहन के बेटे को देखने के लिए बोलता है, जिस पर सीहन मना कर देती है। वो कहती है कि जीहन अभी सो रहा है। तो फिर हंजू वहाँ से जाने लगता है। वो गेट से जैसे ही निकलता है वो गेट को बंद नहीं करता और देखता है कि अंदर से जीहन आया है, जो हंजू को अपना डैड बताता है। फिर हंजू अंदर जाता है और सीहन जल्दी से जीहन को अपने पीछे छुपा लेती है। हंजू को यहाँ पता चल जाता है कि जीहन और दबाव ट्विंस हैं, जिसे देखकर हंजू सीहन पर गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि सीहन ने उसके बच्चे को किडनैप किया है। पर सीहन बोलती है कि वो उसका भी बेटा है। इसके बाद हंजू जीहन और दबाव दोनों को वहाँ से ले जाने लगता है, पर सीहन उसे रोकने की कोशिश करती है। फिर दबाव बोलता है कि डैडी ने कहा था कि सीहन उसके साथ ही रहेगी, तो हंजू सीहन को अपनी बेटी के साथ उनके घर रहने के लिए बोलता है। फिर अगले दिन सीहन जीताओ को लेकर हंजू के घर पहुंच जाती है, जहां फिर वो सभी लोग साथ में खाना खाने लगते हैं। सीहन सबके लिए पिज्जा बनाती है। फिर अगले दिन हंजू जीहन और दबाओ दोनों को सेम स्कूल में भेजने की बात करते हैं। सीहन बोलती है कि जीहन की फीस वो भर देगी, पर हंजू बताता है कि उसके स्कूल की फीस वन मिलियन है, जिसे सुनकर सीहन शॉक्ड हो जाती है। फिर सीहन हंजू से बोलती है कि वो चाहती है कि जीताओ भी जीहन और दबाव के साथ सेम ही स्कूल में जाए, पर हंजू इससे मना कर देता है। वो बोलता है कि वो सिर्फ उसके परिवार के बच्चों को ही उस स्कूल में भेज सकता है। सीहन हंजू से रिक्वेस्ट करने लगती है। वो बोलती है कि वो खुद ही जीताओ की फीस भर देगी, फिर चाहे उसे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े।
वो हंजू से रिक्वेस्ट करती है कि हंजू इस बार उसकी हेल्प कर दे, जिसके बाद हंजू भी इससे मान जाता है। इसके बाद हंजू को उसकी सिस्टर का फोन आता है और वो उसे बताती है कि उसे एक बहुत ही कमाल की बात पता चली है। हंजू उसे पूछता है कि वो क्या बोलना चाहती है। फिर झोंग शियान बताती है कि उसे किसी से यान और शीहान के बारे में पता चला है और फिर उसे पता चलता है कि यान की गाड़ी का एक्सीडेंट सीहान की गाड़ी से हुआ था, तो हो सकता है कि यान के मरने के बाद उसकी सोल सीहान की बॉडी में आ गई है, जैसा कि movie में होता है। पर हंजू मना कर देता है और बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता, जिस पर झोंग सियान बोलती है कि वो जानती है, पर फिर भी यान और शीहान में बहुत ही ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ है और अब हंजू को भी यकीन होने लगता है कि यान ही शीहान है। फिर झोंग शियान हंजू को ये भी बता देती है कि जी ताओ हंजू की ही बेटी है। ये सुनकर हंजू और भी ज़्यादा खुश हो जाता है और फिर वो अपनी बहन को डांटने लगता है कि ये बात उसने पहले क्यों नहीं बताई। झोंग शियान बोलती है कि उसे लगा था कि कहीं तुम सीहान से उसके बच्चे को छीन ना लो। फिर हंजू फोन काट देता है और फिर उसे सीहन अपने सामने दिखती है। फिर वो सीहन के पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या सच में वो यान है। यह सुन के सीहन एक बार तो घबरा जाती है और इससे मना करती है, पर हंजू उससे बोलता है कि नहीं, वो ही उसकी यान है। जिस पे सीहन बोलती है अगर वो उसको सच बताएगी तो क्या सच में वो उस पर बिलीव करेगा, जिस पर हंजू हाँ कहता है कि उसे उस पर पूरा भरोसा है। फिर सीहन बोलती है कि वही यान है और उसकी सोल एक्सीडेंट के बाद सीहन की बॉडी में आ गई। तभी जीहन जीताओ भी वहाँ पर आ जाते हैं और हंजू को सीहन से दूर रहने के लिए बोलते हैं। पर फिर सीहन जीताओ को बताती है कि हंजू ही उसके डैड है। तभी जीहन और दबाओ भी वहाँ पर आ जाते हैं और हंजू को बताते हैं कि अब से हमारी फैमिली हमेशा साथ रहेगी और अब हम एक दूसरे से कभी भी अलग नहीं होंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की ये कहानी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलती हूँ किसी और इंटरेस्टिंग सी ड्रामा के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.